आज पिरनी बनाएंगे पिरनी बनाने के लिए चावल को भीगाया है चावल भीगा के उसको निक्सी कर लेते हैं नाइस निक्सी करना है दूद को बॉइल करने रख दिया है तो उसमें केसर डाल रहे हूँ एक लीठर दूद में दो मुठी चावल पढ़ता है दो मुठी चावल भीगा के पीस के लेते हैं देखे ऐसा नाइस पीस लेते हैं दूद एक आदा घंटा ऐसा बॉयल करने के बाद अभी मिक्सी किया हुआ चावल इसमें डालके हाथ में ही निछोड़ना है घुमाते ही रहना है अचितर से यलाइची डाल रहे हूँ हाथ छोड़ने से गंट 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 बन जाएंगा इसलिए घुमाते ही रहना है दीखे चीनी दो ग्लास ऐसे चीनी पड़ता है लेकिन मैं यहां देड़् ग्लास चीनी डाल रहे हूँ अपने स्वादन सा ज़्यादा कम कर सकते हैं देखे, तो चीनी डालने के बाद पांच मिनिट के लिए अच्छी तरह से बॉयल करेंगे घुमाते रहना है इसको अलग-अलग कटोरी में खिला सकते हैं अब इसे बॉयल होने के बाद कटोरी में निकाल सकते हैं इसमें एक स्पून में घी डाल रहे हूं घी डालने से उसका टेस्ट अलग उता है खिर का इसलिए एक स्पून घी डाल रहे हूं देखिए, फेर नी रेडि हो गया है इसको अभी सर्विंग बॉल में शिफ्ट करें केरमी रेडी